वेल्कम टू अहल्दी टूट वे देश हुमेपिती इन्हेलर्स एक ऐसी चीज है जिसको एक फर्स टेट की तरह माना जाता है जब कोई अस्थमाटिक अटाक आता है लिगिन क्या यह बात आप चानते हैं कि इन्हेलर्स चानलेवा भी हो सकते हैं मैं आपको किसी तरीके से डरा ने रही बट मैं आपको सिर्फ सचेत कर रही हूं इस चीज़ पे कि अगर इन्हेलर्स चीक से नाल लिये जाएं तो वो जानलेवा हो सकते हैं इन्हेलर्स लेते वक्त आपको बहुत चीजों का ध्यान रखना जरूरी है कि अगर आप spacer यूज़ कर रहे हैं तो आपको spacer कब यूज़ करना है उसमें medicine कब डालनी है और उसको कब आपने इन्हेल करना है किस डायरेक्शन में इन्हेलर होना चाहिए जब आप उसको पने मूँ में लेते हैं और जब आप उसको प्रेस करते हैं उसकी जो medicine का effect है वो किस डायरेक्शन में जाएगा कि आपके वो लंग्स में जाएगा क्योंकि बहुत सारे side effects inhaler scale ही देखे गए हैं सबसे major side effect inhaler का यह होता है कि अगर आपने inhaler का direction चीप नहीं रखा और आपके mouth की cavity में ही वो medicine रह जाती है तो वो fungal infection भी cause कर सकती है अगर inhaler का direction चीप नहीं है तो वो लंग्स में जाने की बजाए वो आपके upper respiratory track में travel कर सकती है और आपको choking भी हो सकती है point number three is the steroids inhalers में जो steroids हैं उनके बहुत ज्यादा side effects होते हैं आप long term पे अगर inhalers पे रहते हैं तो आपके हातों में shakinis आ सकती हैं tremors आ सकते हैं आप अपना balance जो है वो control नहीं कर पा सकते हैं आपकी memory जो है वो weak हो सकती है आपकी appetite effect हो सकती है आपके mouth में ulcers हो सकते हैं और बहुत सारे side effects inhalers के steroids के देखे गए हैं आप जो भी inhalers लेते हैं वो अपने doctor की salah पर ही लें मैं आपके साथ एक बहुत important news बहुत ही reliable source से आपके साथ share कर रही हूँ जिसका link जो है हमारे description box में होगा asthma से इंडिया में more than 1 lakh deaths होती है every year यह figure कोई छोटा figure नहीं है इसका सबसे main reason यह है कि asthmatic attack वालों को time save medication या treatment नहीं मिल पाता मैं आप सब को यह request करना चाती हूँ कि अगर किसी को asthmatic attack होता है या अगर आप अपने friend circle में office में colleagues में किसी को भी देखते हैं कि उनको asthmatic attack हुआ है तो उनको immediately medical treatment provide करने के लिए लेके जाएं क्योंकि अगर थोड़ी सी भी देर होगे तो वो देर चानलेवा हो सकती है को stop नहीं करते हैं immediately inhalers को stop नहीं करते हैं हो में जब आप treatment लेते चले जाते हैं तो आपको सिरफ अपनी allopathic medicines और homeopathic medicines में 1R का gap देना जरूरी है वो अपना action करती रहेगी और homeopathic medicine अपना action करेगी और homeopathic कभी भी interfere नहीं करती किसी भी medicine inhalers या steam inhalation के action में तो मैं आप सब को यह राय देना चाहूंगी जिनके घर में किसी को अस्तमा है या खुद को asthmatic problem है बच्चे को asthmatic problem हो रही है उनका जल से जल हुमेपैतिक treatment स्टार्ट करना है Thank you so much for watching कर दो कर दो